हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है टारगेटपुर में। जैसा कि आप सभी को पता है कि कल यानी कि 20 जुलाई को झारखंड हाई कोर्ट में झारखंड नियोजन नीति पर सुनवाई हुआ। बहुत सारे छात्र को लग रहा था कि कल ही यानी कि 20 तारीख को ही इसका फाइनल जजमेंट आ जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ, मात्र एक से दो मिनट का सुनवाई हुआ। और जो JSSC CGL का एग्जाम डेट है इक्कीस अगस्त, अभी भी इक्कीस अगस्त कायम है। आप सभी मन लगा के पढ़ाई करते रहे। अभी आप लोग वर्तमान पर फोकस करें, भविष्य में क्या होगा इसका जानकारी किसी के पास नहीं है। हाई कोर्ट क्या डिसीजन देगा, सरकार का अगला कदम क्या होगा, कोई नहीं जानता। अभी आपके पास समय है, आप अभी मन लगा के इक्कीस अगस्त पर फोकस और आप अपना हंड्रेड परसेंट दें। देखिए, एक बात तो बहुत ही स्पष्ट है कि जो नियोजन नीति है पूरी तरह से असंवैधानिक है, इसलिए सरकार कोर्ट में बचते नजर आ रही है। इतना दिन समय मिला, फिर भी सरकार के जो वकील है उनके द्वारा कहा गया कि मुझे कुछ और समय दिया जाए, लेकिन जो प्रार्थी के वकील है उन्होंने कहा कि इस मामले में काफ़ी लेट हो चुका है, लेकिन फिर भी हाई कोर्ट ने दस अगस्त, दस अगस्त की तारीख मुकर्रर की है। अब देखना होगा कि 10 अगस्त को फाइनल सुनवाई होगा या तो फिर नया डेट मिलेगा, क्योंकि प्रभात खबर का एक लेख छपा है जिसमें से कहा गया कि 10 अगस्त को फाइनल सुनवाई यानी कि उस दिन अंतिम सुनवाई होगा, लेकिन ये कहना मुश्किल है कि अंतिम सुनवाई होगा या तो अगला डेट मिलेगा। बहुत हद तक चांस है कि 10 अगस्त को भी एक नया डेट देखने को मिलेगा। अब देखते हैं कि आज का जो विभिन्न न्यूज़पेपर है उसमें क्या खबर छप के सामने आया है। नियुक्ति मामले में राज्य के संस्थान से 10वीं व 12वीं पास की शर्त पर सरकार कायम। सरकार अभी भी जो नियोजन नीति बनकर तैयार हुआ है उस पर कायम है, यानी कि संवैधानिक करार दिया जा रहा है सरकार के द्वारा। लेकिन इसके बावजूद भी जो विधि विभाग है झारखंड का, उसके द्वारा ये जो नियमावली है इसे नकारा गया था, लेकिन सरकार ने ज़बरदस्ती ये नियमावली झारखंड के स्टूडेंट पर थोपा है। अब देखिए इसमें क्या लिखा गया है। झार नियुक्ति नियमावली में संशोधन का मामला अगली तारीख 10 अगस्त को तय की गई है। झारखंड हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस एस एन प्रसाद की खंडपीठ में जेएसएससी परीक्षा नियुक्ति में 10वीं व 12वीं की परीक्षा राज्य के संस्थान से उत्तीर्ण होने की शर्त को सॉरी शर्त के खिलाफ दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान प्रार्थियों की ओर से अधिवक्ता अजीत कुमार ने कहा कि राज्य सरकार बार-बार समय लेकर मामला को लटकाना चाहती है, जबकि इस मामले में सरकार की ओर से की गई सरकार की ओर से नियुक्ति प्रक्रिया तेज कर दी गई है। देखिए, एक ओर नियुक्ति प्रक्रिया भी तेज कर दी गई है और दूसरी ओर कोर्ट में सरकार बच रही है। आगे देखिए क्या लिखा गया। देखिए, जबकि मामले में जबकि मामले में सरकार की ओर से नियुक्ति प्रक्रिया तेज कर दी गई है, नियुक्ति नियमावली में 10वीं और 12वीं की शर्त लगाना पूरी तरह से गलत है। इसकी वजह से कई अभ्यर्थी नियुक्ति प्रक्रिया से वंचित हो गए। उनकी ओर से कहा गया कि पूर्व में हुई सुनवाई के दौरान राज्य सरकार की ओर से वरीय अधिवक्ता मुकुल रस्तोगी ने हाईकोर्ट के प्रश्न पर सरकार के दिशा निर्देश प्राप्त करने को लेकर समय मांगी थी, समय की मांग की थी, क्योंकि इस मामले में सरकार का पक्ष रखने वाले वरीय अधिवक्ताओं कहा था कि इस बीच इस मामले में कोई मान्य रास्ता निकाला जा सकेगा। इस पर अदालत ने वरीय अधिवक्ता मुकुल रोहतगी से पूछा कि उन्हें राज्य सरकार से क्या दिशा निर्देश प्राप्त हुआ है। इस पर उनकी ओर से कहा गया कि राज्य सरकार अपने स्टैंड पर कायम है, सरकार अभी भी अपने स्टैंड पर कायम है। याचिका में उठाए गए बिंदुओं की संवैधानिकता पर सुनवाई करते हुए अदालत ने अपना आदेश पारित कर सकती है। याचिका में उठाए गए बिंदुओं की संवैधानिकता पर सुनवाई करते हुए अदालत अपना आदेश पारित कर सकती है। देखिए इसमें क्या कहा गया है। जब हाईकोर्ट ने पूछा कि सरकार ने क्या दिशा निर्देश दिया है, किससे, मुकुल रोहतगी जी से, तो मुकुल रोहतगी जी ने कहा कि सरकार अभी भी अपने स्टैंड पर कायम है, यानी कि मैट्रिक और इंटर जो झारखंड से होना चाहिए इस स्टैंड पर अभी भी सरकार कायम है। आप इस पर अपना जो भी जजमेंट है सुना सकते हैं। यहाँ पर स्पष्ट लिखा गया है। देखिए, याचिका में उठाई गई बिंदुओं की संवैधानिकता पर सुनवाई करते हुए अदालत अपना आदेश पारित कर सकती है। मुकुल रोहतगी का साफ साफ कहना है कि सरकार पीछे नहीं हटेगी, आपको जो जजमेंट सुनाना है सुना दीजिए। अब पूरी तरह से ये मामला हाईकोर्ट के जजमेंट पर निर्भर करता है कि जजमेंट क्या आता है। यदि जजमेंट पॉजिटिव आता है तो सारा वैकेंसी बच जाएगा, और यदि इसका जजमेंट नेगेटिव आता है तो कहीं ना कहीं सारे वैकेंसी पर इसका असर देखने को मिलेगा। आगे हम लोग देखते हैं। इस पर वरीय अधिवक्ता अजीत कुमार ने विषय की गंभीरता के बारे में अदालत को बताया। कहा कि सरकार की ओर से जेएसएससी नियुक्ति सरकार की ओर से जेएसएससी नियुक्ति में लागू की गई शर्तें की वजह से बड़े वर्ग के अभ्यर्थी असंतुष्ट हैं और चयन प्रक्रिया से वंचित हो गए। एक ओर राज्य सरकार इस मामले में समय की मांग कर रही और दूसरी ओर नियुक्ति प्रक्रिया तेज कर दी गई, इसलिए इस मामले का त्वरित निष्पादन आवश्यक है, अन्यथा बड़ी संख्या में अभ्यर्थी चयन प्रक्रिया में शामिल नहीं हो पाएंगे। अदालत ने इस मामले की गंभीरता को देखते हुए अगले सप्ताह ही मामला को सूचीबद्ध करने का निर्देश दिया, लेकिन राज्य सरकार की ओर से इस मामले में 10 अगस्त की सुनवाई किए जाने का आग्रह किया गया, जिसे अदालत ने स्वीकार कर लिया। इस संबंध में रमेश हांसदा सहित अन्य की ओर से हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की गई है। देखिए, इतना पढ़ने के बाद एक बात पूरी तरह से स्पष्ट है कि सरकार के पास कुछ जवाब नहीं है। सरकार जानबूझकर इस सुनवाई से पीछे हट रही। सरकार पूरी तरह से सरेंडर कर चुकी है कि आपको जो जजमेंट सुनाना सुना दीजिए, सरकार पीछे नहीं हटने वाली है। तो इस वीडियो को आप लोग शेयर कीजिएगा, चैनल में नए तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.